लालबर्रा पुलिस ने IPL सट्टा खिलाते हुए एक व्यक्ति को 22 अप्रैल को चार नग मोबाइल, बैंक पासबुक व नकदी इक्कीस सौ रुपए के साथ गिरफ्तार किया है। IPL सट्टा खिलाने के दो अन्य आरोपी अभी फरार है, जिनकी पुलिस पतासाजी कर रही है। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ धारा चार ब्रैकेट का भारतीय दंड विधान की धारा 109 के तहत मामला पंजीबद्ध कर मामले को जांच में लिया है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार पुलिस को 22 अप्रैल की शाम मुखबिर से सूचना मिली थी कि लालबर्रा तहसील रोड हाई स्कूल ग्राउंड के पीछे जमील खान अमोली निवासी IPL क्रिकेट मैच में मोबाइल से IPL क्रिकेट टीम पर हार जीत की बाजी में रुपये का दाव लगाकर सट्टे का खेल खिला रहा है। जिसके बाद थाना प्रभारी अमित भावसार के निर्देश पर पुलिसकर्मी मुखबिर के बताए हुए स्थान पर पहुंचे तो एक व्यक्ति हाई स्कूल ग्राउंड लालबर्रा के पीछे मोबाइल फोन से IPL क्रिकेट मैच का सट्टा खिलाते हुए मिला, जो पुलिस की टीम को देखकर भागने लगा, जिसे घेराबंदी कर पकड़ा गया, जिसने अपना नाम पूछने पर अपना नाम जमील पिता जहीर खान उम्र सैंतीस वर्ष ग्राम अमोली बताया, जिसके पास से एक डाट पेन रुपए पैसों के अंकों को लेकर लिखी गई कॉपी भी मिली, जिसमें हजारों लाखों रुपए के पैसे के लेन देन का लेखा जोखा भी लिखा पाया गया। जिसके बाद पुलिस ने जमील से कॉपी में लिखे लेन देन के लेखा जोखा के संबंध में पूछताछ की गई तो उसके द्वारा बताया गया कि IPL क्रिकेट मैच गुजरात व लखनऊ के मैच के सट्टे के पैसे का यह लेखा जोखा है। जब उसकी तलाशी ली गई तो उसके पास से चार नग मोबाइल, दो नग चार्जर, एमआई कंपनी का पावर बैंक, एक एसबीआई बैंक की पासबुक, नकदी इक्कीस सौ रुपये बरामद कर गिरफ्तार किया गया। पुलिस के द्वारा कड़ाई से पूछताछ करने पर जमील खान ने बताया कि अन्य दो साथियों के साथ मिलकर IPL क्रिकेट मैच का सट्टा खेल खिलाना स्वीकार किया, जो फरार है। पुलिस ने अमोली निवासी जमील खान सहित अन्य दो व्यक्तियों के खिलाफ धारा चार का गैम्बलिंग एक्ट भारतीय दंड विधान की धारा 109 के तहत मामला पंजीबद्ध कर जमील खान को मुचल की जमानत पर रिहा कर दिया गया है। वो फरार दो आरोपी की पतासाजी में जुटे हैं।